हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.3 Matrices का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। हमारे पास दे रखा है ए मैट्रिक्स दे रखी है और बी मैट्रिक्स दे रखी है। देन वेरीफाई दैट, फर्स्ट क्या है, ए प्लस बी का डैश इज इक्वल टू किसके है, A dash plus B dash. Second part में हमें क्या दे रखा है, ए माइनस बी का dash equal to A dash minus B dash, मतलब left hand side right hand side के इक्वल प्रूव करनी है दोनों केस में। पहले चलते हैं हमने फर्स्ट पार्ट पे, इसमें क्या दे रखा है हमें, ए प्लस बी का dash is equal to A dash plus B dash. तो पहले हम लेके चलेंगे लेफ्ट हैंड साइड। यहां पे हमें पहले क्या निकालना है, ए प्लस बी दोनों मैट्रिक्स का सम निकालना है। ए मैट्रिक्स क्या है, minus one two three five seven nine minus two one और वन। और बी मैट्रिक्स हमें क्या दे रखी है, माइनस फोर वन और minus five one two zero one three one. दोनों मैट्रिक्स को ऐड कर लो तो क्या आएगा यहां पे, माइनस वन और माइनस फोर क्या हो गया, माइनस का फाइव, टू और वन क्या हो गया three, minus five plus three कितना हो गया माइनस टू, फाइव और वन क्या हो गया सिक्स, सेवन और टू क्या हो गया नाइन, नाइन और जीरो नाइन, माइनस टू और वन कितना हो गया मेरा माइनस का वन, वन और थ्री क्या हो गया फोर, वन और वन टू आ गया। अब हमें इसका ट्रांसपोज चाहिए, तो हम ट्रांसपोज कैसे निकालेंगे, ए प्लस बी का डैश, मतलब रो की कॉलम कॉलम की रो बना देंगे। तो देखो क्या बनेगा, ये हमारी रोज है, इनको कॉलम में बदल दो। ये फर्स्ट रो है, इसको कॉलम बनाओ minus five three minus two. Second row है, सेकंड कॉलम बना दो सिक्स नाइन नाइन, इसको भी माइनस वन फोर और टू। ये आ गई मेरी लेफ्ट हैंड साइड, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलो राइट हैंड साइड पे। राइट हैंड साइड में हमें क्या दे रखा है, A dash plus B dash. तो पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, ए डैश। ए डैश कैसे निकलेगा बच्चों, ये हमारी ए मैट्रिक्स थी, इसकी रो की कॉलम कॉलम की रो बना दो। ये हमारी रो है तो क्या बन जाएगा minus one two three five seven nine minus two one और वन। फिर हमें बी डैश निकालना है। बी डैश क्या होगा हमारा, इसमें चेंज कर देंगे माइनस फोर वन और माइनस फाइव, ये रो थी कॉलम बना दी। फिर one two zero one three one. Right hand side पे क्या करना है हमें, A plus A dash plus B dash करना है। तो देखेंगे क्या आया, ए डैश क्या है minus one five minus two two seven one three nine one. B dash में क्या आया minus four one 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 two three minus five zero और वन। ये आ गई हमारे पास राइट हैंड साइड। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्या आएगा यहां पे माइनस वन और माइनस फोर क्या हो गया? माइनस फाइव, फाइव और वन क्या हो गया? सिक्स, माइनस टू और वन क्या हो गया? माइनस वन, टू और वन क्या हो गया? थ्री, सेवन और टू क्या हो गया? नाइन, थ्री और वन क्या हो गया बच्चों? फोर, थ्री और फाइव माइनस टू, नाइन और जीरो नाइन, वन और वन टू। अब ध्यान से देखो आप, ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड थी, ये राइट हैंड साइड है, तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास? Left hand side is equal to किसके आ गई? राइट हैंड साइड के। यही तो प्रूव करना था हमें फर्स्ट पार्ट में। क्लियर हो चुका, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब मूव ऑन करते हैं अपने सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट में हमें क्या दे रखा है, यहां पे हमें गिवन है ए माइनस बी का dash is equal to A dash minus B dash. ये लेफ्ट हैंड साइड है, पहले लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलो। क्या है left hand side? A minus B. A matrix क्या है मेरे पास? पहले ए माइनस बी निकाल लेंगे। ए मैट्रिक्स क्या है? Minus one two three five seven nine minus two one और वन। माइनस में बी मैट्रिक्स क्या है? ये रही minus four one minus five one two zero one three one. Difference देखना है इनका, तो क्या करेंगे बच्चों? देखो मैंने आपको बता रखा है, जब भी माइनस साइन आ जाए ना, पहले माइनस को अंदर ले लो, कंफ्यूजन नहीं होगी। और जिस बच्चे की कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग है वो डायरेक्टली कर लो। मैंने दो मेथड बता दिए, या तो माइनस को पहले अंदर ले जाओ या फिर डायरेक्ट कर लो। माइनस वन है, माइनस ऑफ माइनस क्या फोर क्या हो जाएगा? प्लस का फोर, फोर में से वन गया थ्री। फिर टू माइनस वन क्या हो गया? One, three minus of minus five क्या हो गया? Eight, five minus one four, seven minus two five, nine minus zero nine, minus two minus one minus three, one minus three minus two और वन माइनस वन जीरो। ये आ गई मेरे पास ए माइनस बी की वैल्यू। अब हमें चाहिए ए माइनस बी का ट्रांसपोज, तो ए माइनस बी का डैश इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? ये रोज है, कॉलम बना दो। थ्री वन एट है, three one eight, four five nine है, four five nine, minus three minus two और जीरो। हो गई लेफ्ट हैंड साइड क्लियर। अब आ जाओ राइट हैंड साइड पे। राइट हैंड साइड में क्या है? A dash minus B dash. पहले ए डैश निकालो, देखो अभी निकाला था हमने, ये रहा। ए डैश की वैल्यू लिख लो, क्या है हमारे पास? Minus one five minus two, two seven one three nine one. Minus क्या करना है? बी डैश। बी डैश देख लो, दूसरी मैट्रिक्स क्या थी हमारी, ये रही। माइनस फोर वन और one, one two three, minus five zero और वन। क्लियर हो गई या नहीं होगी बात? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सिंप्लीफाई कर लो। अब दोनों का डिफरेंस देख लेंगे। Minus one of minus four क्या हो गया, three, five minus one four, minus two minus one minus three, two minus one one, seven minus two five, one minus three minus two, three minus of minus five eight, nine, one minus one zero. अब यहां पे देखो ये आ गया मेरे पास A dash minus B dash. अब यहां पे भी left hand side equal to right hand side आ गई या नहीं आ गई, तो लिख देंगे left hand side is equal to क्या है, राइट हैंड साइड के। Hence proved. ये काम करना था हमें, सिंपल हो गया काम, कोई भी दिक्कत किसी प्रकार की नहीं लगी होगी आपको। कोई भी प्रॉब्लम लगे मुझसे पूछे, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। मैं आपका सपोर्ट कर रहा हूं, आप भी थोड़ा चैनल का सपोर्ट कर सकते हो अपने टीचर के लिए, एक चैनल को सब्सक्राइब दे सकते हो और कमेंट करके बता सकते हो आपको चैनल कैसा लगता है। Thank you students for watching nexa classes video.